हिमाचल में राशनकाड EKYC करवाने की तिथी बढ़ा दी गई है पहले तिथी 31 अक्टूबर 2023 थी DC कांगडा डॉक्टर निपुन जिंदल ने बताया कि खाद्य नागरिक आपूर्ती एवं सारवजनिक वित्रन परनाली विभाग के तहत उब्भोक्ताओं की राशनकाड की EKYC करवाने की तिथी 30 नवंबर 2023 तक बढ़ा दी गई है उन्होंने कहा कि कुछ उब्भोक्ता अपना अपने परिवार के सदस्यों का EKYC करवाने से वंचित रह गए थे पिभाग द्वारा ऐसे लोगों की सुविधा के लिए EKYC प्रक्रिया पूरण करने की तिथी बढ़ाए गई है उन्होंने कहा कि राशन वित्रन में परदर्शिता लाने के लिए EKYC के माध्यम से यह सुनिश्चित किया जा रहा है कि राशन कार्ड में दर्च व्यक्ति का नाम जनमति थी तथा लिंग अधार में दर्च डाटा के अनुरूप हो इसके द्रिष्टी गत जिला में EKYC की प्रक्रिया अरंभ किये गई है उन्होंने सभी उभ्भुकताओं से अग्रह किया कि वे EKYC की प्रक्रिया को समय रहते पूर्ण करें हिमाचल और देश दुनिया से जुड़ी हर बड़ी अपडेट के लिए बने रहिए EWN24 News, Choice of हिमाचल के साथ